तो सबसे पहले आपको इस तरीके के कोई आर्ट पेपर लेना है आप कोई भी कलर का ले सकते हैं तो इसके उपर ये मेरा पेंसिल तो तूट गया दूसरा लाना पड़ेगा आप पेंसे भी कर सकते हैं तो इस तरीके से आपको बहुत ये थोड़ा खुबसूरत होना चाहिए और इस तरीके से आपो आउटलाइन कर लेना है पहले मैं लीव की कर रहे हूँ, इसके बाद फ्लावर कर बनाऊंगी, उसके बाद एक बाट की भी बनाऊंगी तो अब हम चलते हैं फ्लावर की और बहुत आसान है ये फ्लावर बनाना इसको भी कट कर लेना है साइट से कट कर लूँगी अभी एक बार्ड बट ये अब देखेंगे वीडियो जब मैं पेंट करूँगी तो ये मैंने सोचा था कि इसको भी यूज करूँगी बट ये मैंने यूज नहीं किया है तो अब इस तरीके से एकदम हलके हाथ से अगर आपके हाथ पे ना लग जाए बहुत ध्यान से कट करना तो इसको कट कर लेना है तो देखिए मैंने यहां सारे कट कर लिया है आप इससे थोड़ी सी बड़ी लीप भी बना सकते या थोड़ी सी छोटी भी बना सकते तो सबसे पहले इसके नीचे इस तरीके की कोई cardboard रख सकते हैं आप paper का भी use कर सकते हैं बट newspaper का use ना करें वो बहुत पतला होता है या फिर आप इस तरीके की frame का use कर सकते हैं अगर आप बहुत ज्यादा पतले टाइप की कपड़ों के उपर paint करते हैं तो frame का जरूर use करें back side पे color नहीं आएगी तो ये मेरा scale पता नहीं मेरा बेटा ये हमेशा उसको scale ही पसंदे तो इसलिए मैं हमेशा maximum time में ये cardboard से में ये marker लेती हूँ तो आपको जितना broad चाहिए आप कर सकते हैं अपने हिसाब से तो उसके अंदर ही हमें design करना है तो इसको पहले इस तरीके से रख दीजिए अब color आप कोई भी plate के उपर रख सकते हैं और ये है flat brush flat brush से ये अच्छा होता है और मैं यह black color use कर रही हूँ तो इसको अच्छे से प्रेस करके रखना है आपको अगर ये ना प्रेस अच्छे से नहीं करेंगे तो क्या होगा ये इधर उदर जाएगी तो आपकी ये design एकदम खराब हो सकती है तो ये देखिए कितना ज्यादा खुरसूरत है और ये color के उपर color combination मेरे खाल से बहुत ज्यादा अच्छा लग रहा है black इसके उपर बहुत अच्छा लग रहा है तो मैं और एक बार बुलूँगी आप इसको अच्छे से प्रेस करें तो देखिए ये हमारी leaf भी बहुत सुन्दर हो रही है इस तरीके से करें तो अब यहाँ आप एक leaf भी दे सकते हैं या फिर flower भी दे सकते हैं बट मैं यहाँ एक leaf देऊंगी सेम तरीके से side पे इस तरीके से spread कर दीजिए इस से नब flat brush से ही अच्छा होता है और यह flat brush मैं इसको paint के लिए मैं use नहीं करते हूँ क्योंकि यह खराब हो चुकी है इसलिए मैं इसको use कर रही हूँ round brush से भी आप कर सकते हैं 4 नमबर के round brush 6 नमबर के round brush से आपको हो जाएगी अच्छे से बट flat brush में मुझे लग रहा है यह जो shade है ना इससे ज्यादा अच्छी होगी round brush से तो यह आपको जितना लंबा चाहिए आप कर लीजिए इस तरीके से यह देखिए कितना खुल सूरत है आप इससे छोटी भी flower बना सकते है या फिर थोड़ी बड़ी भी बना सकते है बस तरीका इसका सेमी रहेगा बहुत ध्यान रहे हाथ से color इधर उधर ना लग जाए क्योंकि मेरे यह बहुत के बाद भी कुछ नहीं होती है ऐसे रह जाती है तो यह देखिए मेरी तो यह खतम होगी मैं पुरा end तक कर रही हूँ तो यह उपर का ना इसका यहां मैं थोड़ी सी इवूस करूंगी नहीं तो यह थोड़ा खाली-खाली सा लग रहा है मुझे यह टेक्निक आपको कैसे लगा मुझे कॉमेंट करके जरूर बताना और मेरी हिंदी थोड़ी सी खराब है तो समझ लेना तो यहां मैं ग्रीन कलर यूस कर रही हूँ और round brush आप कोई भी green यूस कर सकते है जैसे sap green फिर turquoise blue उसको turquoise blue बोल दे बट वो green कलर की एक shade है बहुत खुबसूरत है मुझे बहुत पसंद है बट क्या है वो थोड़ी सी डर्क है तो यहां मैंने ब्लैक कलर यूस किया है इसलिए मैं उसको यूस नहीं कर रही हूँ नहीं तो बहुत पसंद है तो इस तरीके से आपको leaves को करना है यह मैं सोच रही थी honestly नहीं करूंगी बट बाद में मैंने देखा यह बहुत ज्यादा खाली-खाली सा लग रहा है तो करने से अच्छा ही लग रहा है मेरे कहल से अगर आपको अच्छा नहीं लग रहा है तो इसको आप skip भी कर सकते हैं क्योंकि सब के पसंद अलग-अलग होती है और यह वीडियो अगर आपको थोड़ी सी भी helpful लगे तो like जरूर कर देना और end पर मैं दिखाऊंगी यह पहनने के बाद में कैसी लग रही हूँ तो यहा हम छोटी-छोटी flower ऐसे बनाएंगे बाद में इस तरीके से अब हलका-हलका branches बहुत ज्यादा नहीं क्योंकि हमें यह flower के यह जो shade है इसके उपर ज्यादा focus करना है तो और ज्यादा flower हम नहीं बनाएंगे बहुत ही हलका-हलका तो यह flower के center पे pink color से इस तरीके से round कर दीजी और उसको feel कर दीजी यह color से तो इस तरीके से कर सकते है अब dot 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 देखिए तो flower के center पे जो pink है ना उसकी side पे यह जो हम कर रहे है तो यह mix हो जाएगी तो बहुत अच्छा लगेगा अलग कुछ नहीं लगेगा और बंगली होले अब श्री बंगलाए कमेंट करो और बंगलाए चैनल देखते चले व्लोगे चैनल डिस्क्रिप्रिप्शनल लिंक का छे देखिने हो तो देख सकते हैं यह है अप्टर कंप्लीट इसको जरूर ट्राइ करना और कॉमेंट करके बता ना आपको इस डिजाइन कैसी लगी टेख केर बाई